तो इसके पहले की video हमने डिस्कस किया कि एक retail Pharmacy कैसे स्टार्ट किया जाए, और आज की video हम समझने की कोशिश करेंगे कि इसी retail Pharmacy की चेन कैसे बनाई जाए, कैसे एक ब्रांड बनाया जाए पैन इंडिया। कि आप जैसे अपोलो Pharmacy देखते हैं, medplus, medlife, हो सकता है आपके सिटीज़ में भी कोई ऐसे Pharmacy के रिटेल चेन हो जिनके दस बारह स्टोर्स हों और उन्होंने सही तरीके से काफ़ी एक्सपैंड किया अपने बिजनेस को, मेडिकल स्टोर को ही एक एक ब्रांड बना दिया। तो retail Pharmacy chain के लिए भी जैसे retail Pharmacy के लिए डॉक्यूमेंटेशन करने होते हैं, वही डॉक्यूमेंटेशन इनमें भी करने हैं, ठीक है। जैसे आपको सबसे पहले कंपनी बनाना पड़ेगा, आप प्रोप्राइटरशिप कंपनी बनाइए, फर्म बनाइए, या फिर आप पार्टनरशिप बनाइए, वन पर्सन कंपनी बनाइए, प्राइवेट लिमिटेड बनाइए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना उसको एक्सपेंड करना चाह रहे हैं, ठीक है। सेकंड स्टेप आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो जीएसटी रजिस्ट्रेशन हो गया। उसके बाद आपको एक ड्रग लाइसेंस लेना, पर्टिकुलर एक स्टोर के लिए एक ड्रग लाइसेंस लेना पड़ेगा, क्योंकि उस स्टोर का प्रेमाइसेस की कैपेसिटी क्या है, उसका मैप क्या है, वहाँ पर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। और एक फार्मासिस्ट पर्टिकुलर एक एक स्टोर के लिए, मान लीजिए आप एक साथ में फाइव स्टोर स्टार्ट करना चाह रहे हैं या फाइव स्टोर फ्यूचर में आप करना चाह रहे हैं, तो आपको हर एक स्टोर के लिए एक ड्रग लाइसेंस लेना पड़ेगा। स्टेट के जो ड्रग स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो इशू करते हैं ड्रग लाइसेंस, और जो भी उनमें रिक्वायरमेंट्स होते हैं, कुछ फॉर्म्स होते हैं, कुछ उनको रिक्वायरमेंट चाहिए, जैसे रेफ्रिजरेटर का बिल चाहिए, मैप चाहिए, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट जो है उसका रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट चाहिए, जो और भी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं डॉक्यूमेंट्स की, वो आपको उनके वेबसाइट पर मिलेगा। तो इस, क्योंकि स्टेट टू स्टेट ही डिफर करता है थोड़ा थोड़ा, तो वहाँ पर जाके उन सारी चीज़ों को आप फिल कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। और सेवन टू टेन डेज में जो थोड़ा थोड़ा अंतर हो सकता है, और आपको सारी चीज़ों को वेरीफाई करने के बाद आपको एक ड्रग लाइसेंस मिल जाएगा। ये तो हुआ लीगल फॉर्मेलिटीज़ कि आपको एक ड्रग लाइसेंस मिल गया। हर कोई चाहता है कि कुछ वो ऐसा करे जो काफ़ी एक्सपेंड करे, एक लेगेसी बने, एक पूरा एम्पायर बने, ठीक। Retail Pharmacy में भी ये हो सकता है। मान लीजिए कि आपने अपने ही लोकेलिटी में एक मेडिकल स्टोर ओपन किया। एक नॉर्मल मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए अगर एक नॉर्मल सा प्लेस है तो वहाँ पर फोर टू फाइव लाख में एक मेडिकल स्टोर ओपन हो सकता है। अगर थोड़ा टाउनशिप एरिया है तो वहाँ पर सेवन टू एट लाख में एक मेडिकल स्टोर ओपन हो सकता है, ठीक। आपने एक मेडिकल स्टोर ओपन किया और उसको आपने धीरे धीरे रन किया और आपने उसको प्रॉफिटेबल बिजनेस में आप उसको रन कर सकते हैं, अच्छे से आप चला रहे हैं। सिक्स मंथ हो गए, वन ईयर हो गया, और आपको लगता है कि एक शॉप अब और ऐड कर सकते हैं, ठीक। आपने वहाँ के बस फाइव सिक्स किलोमीटर के अंतर पे आपने एक शॉप और डाल दी। अब वहाँ पे भी आपने ड्रग लाइसेंस लिया, कंपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन आपने पहले ही कर रखा तो आपको दोबारा नहीं करना है। जीएसटी आपने पहले ही रखा, आपको दोबारा लेने की जरूरत नहीं है। आपको जो दोबारा लेना है वो केवल है ड्रग लाइसेंस, because एक एक स्टोर की जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो हर बार वेरीफाई करना पड़ेगा, उसी का लाइसेंस मिलता है, ओके। तो अब आपने जो भी दूसरा है आपने दूसरा ले लिया, आपको लगा कि आपने एक और ओपन कर सकते हैं, कुछ दिन बाद आपने तीसरा ओपन कर दिया। अब इसको बेनिफिट आपको क्या होगा? सबसे पहला बेनिफिट तो ये होगा कि आपके पास अब तीन तीन स्टोर्स हैं, है ना, वो बढ़ता जाएगा मान लीजिए आगे, तो आपके पास जो परचेजिंग होगी ना आप बल्क में करेंगे, तो बल्क में परचेजिंग करने का फायदा ये मिलेगा कि आपको थोड़ा सा और डिस्काउंट मिल सकता है, आपका मार्जिन बढ़ जाएगा, आपके पास मार्केट में कस्टमर्स को डिस्काउंट देने के लिए आपके पास थोड़ा स्कोप बढ़ जाएगा। तो बाकी जो मेडिकल स्टोर्स हैं उनको आप थोड़ा डोमिनेट कर सकते हैं अपनी स्ट्रेटजी के तौर पे। क्यों? क्योंकि आपके बस पाँच स्टोर्स हैं, दस स्टोर्स हैं या और ज़्यादा हैं, तो आपके पास जो पूरी इन्वेंट्री है और जिस तरीके से आप पूरा परचेज एंड सेल कर रहे हैं तो आपके पास स्कोप रहेगा, क्योंकि आपको मटेरियल्स थोड़े सस्ते दामों में मिल सकते हैं, तो अब आपके पास स्कोप होगा कंपटीशन में अपने आप को आगे ले जाने के लिए। ठीक, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये हम भी जानते हैं कि अगर किसी के हम एक ब्रांड वैल्यू समझते हैं कि किसी का एक स्टोर यहाँ पे है, एक और है, एक हमको पता चले कि एक सिटी में इसके दस स्टोर्स हैं, तो ऑटोमेटिक एक सेंस ऑफ एक सिक्योरनेस आ जाता है कि हाँ ये जो ब्रांड है ना, अरे इनके तो दस दस ब्रांचेस हैं, काफ़ी बेहतरीन काम करते हैं, तो ऑटोमेटिक आप उनके पास चले जाएंगे, है ना। एक सेंस ऑफ ट्रस्ट अपने आप जनरेट हो जाता है। तो वो आपको एक आपके कस्टमर रिटेंशन में और न्यू कस्टमर आने में ना आपको ऐसे ही हेल्प करेगा वो। वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, मेंबरशिप कर सकते हैं कि वो एक ही मेंबरशिप अपने अलग अलग स्टोर्स पे चला रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको लोकेलिटी के हिसाब से आप क्या क्या वहाँ पर आप कर सकते हैं। ठीक, तो इस तरीके से आप एक नाम पे, एक नेम पे, एक सिटी में मल्टीपल स्टोर्स, मल्टीपल सिटीज़ में मल्टीपल स्टोर्स, आपका पूरा लेआउट सेम है, आपका पूरा ब्रांडिंग सेम है। अगर कोई एक स्टोर यहाँ देखता है और दूसरा कहीं और देखता है तो उसको लगना चाहिए कि हाँ इनका सेम है ये, ठीक है। और वो एक जो एक ब्रांड पोजीशनिंग आपकी होगी वो बाकी जो लोकल मेडिकल स्टोर्स होंगे उनको उनसे थोड़ा आपको स्टैंड आउट कर देगा। आप वही मेडिसिन ला के आप भी सेल कर रहे हैं, जहां से वो लेके आ रहे हैं हो सकता है वहीं से आप भी लेके आ रहे हैं, बट क्योंकि आपने प्रेजेंटेशन, आपने ब्रांडिंग अच्छी कर रखी है, आपने स्टाफ ट्रेनिंग अच्छी कर रखी है, अपने स्टाफ को अच्छे तरीके से आपने प्रेजेंट कर रखा है, तो इसलिए लोगों को ट्रस्ट होगा कि इनका काम थोड़ा प्रोफेशनल है, ये सही काम करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कुछ जानना है तो please comment us, we will definitely reply. Thank you.